कि नमस्कार आप वेव समचार देख रहे हैं और मैं हूँ परंबेर सिंग कुछ भी कहने से पहले पहले यह वीडियो देखें कि वीडियो में अपने साथ देखा कि एक विधायक जो ए आइम आइम के नौनिर्वाचित विधायक है वो हिंदुस्तान बोलने से मना कर रहे हैं दरसा मामला यह है कि उर्दू में उन्हें लिखकर सपद पत्र दिया गया था जिसमें हिंदुस्तान सब्द का जिक्र था यानि कि अपने भारत देख को उसमें हिंदुस्तान कहा गया था लेकिन अवेशी के विधायक अक्तुरूल इमान ने हिंदुस्तान बोलने से मना कर दिया उसके बाद बवाल हुआ भाजपा के नेता और कई विधायकों ने उन पे बरे आरोप लगाए और उन्हें पकिस्तान भेज़ित देने की धमकी भी दी लेकिन इसके पीछी का जो तर्क है क्या हिंदुस्तान नहीं बोलना सही माइने में एक जुर्म है क्या हिंदुस्तान नहीं बोलकर अवेशी के विधायक ने देश द्रोज ऐसा काम किया है तो चलिए इस बात पर हम विस्तार से चर्चा करते हैं हिंदुस्तान और भारत दोनों ही का मतलब एक ही होता है हमारा प्यारा देश भारत तो मतलब भारत और हिंदुस्तान में अगर नाम की बात देखे तो कोई अंतर नहीं है दोनों का मतलब भारत ही होता है लेकिन अगर इ प्रिटिस इंडिया से अलग होकर दो देश बने हैं एक का नाम पकिस्तान है और एक का नाम हिंदुस्तान है जिसका विरोत कॉंग्रेस के तमाम बरेनेता और यहां तक की महात्मा गांदी भी करते थे उनका कहना था कि हिंदुस्तान सब अपने आप में ठीक नहीं है क्योंकि या एक अखंड भारत है और अखंड भारत में से अलग होकर एक पकिस्तान देश बना है बलकि बिटिस इंडिया से अलग होकर दो देश नहीं बने हैं अखंड भारत से अलग होकर एक पकिस्तान देश बना है तो इस अगर माइने से देखते हैं तो अक्तुरुल इमाम कहीं ना कहीं सही नजर आते हैं अब अगर हम दूसरी नजर से देखे तो हिंदुस्तान नाम आखिर परा कैसा हिसे हिंदुस्तान का मतलब यह नहीं होता है कि हिन्दुओं का इस्थान बलकि जो। assistance है शिंदूनदी आपको पता हुआ कि भारत में बहती है और भारत और पकिस्तान दोनों देशों में बहती है जो अरब कंट्री के लोग थे वह जो शिंदू नदी को वो लोग इंदू बुलाते थे उसी नाम को चलते हैं अरब के तरब के लोगों ने इस जगा का नाम हिंदूस्तान रखा और आपको यह भी बताते कि हिंदू नाहीं कोई धरम है हिंदू का मतलब यह नहीं होता है यह किसी धरम का नाम है जबकि सनातन धरम होता है और हिंदू धरम इसलिए इसको बोला गया क्यूंकि सिंदू नदी के आसपास के इलाकों में जो लोग रहते थे जिस धरम के मन्याता थी इसको अरब आले लोग हिंदू कहते थे लोगों हम लोग भारत के लोग हैं, इंडियन लोग हैं, तो यह हम कह सकते हैं कि अक्तुरूल इमाम कहीं न कहीं अपने हिसाब से वो सही है। हिंदुस्तान और पकिस्तान के मामले पर नहरू और पटेल का कहना था कि यह दोनों देश एक टुकरा है बलकि दो टुकरे नहीं हैं, हमने इस टुकरे का नाम भारत रखा है, चाहे दूसरा टुकरा यानि पकिस्तान के लोग भारत को कुछ भी कहें। इसे देखे तो अक्तुरल इमाम ने नहरू और पटेल के विचारों को आगे बढ़ाया है, इसलिए उनका भारत का चर्चा करना और भारत बोलना सपत गरहन के दोरान यह सही नजर आता है। बहरहाल इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी होती इसे लाइक करें और सेयर करें।